हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं डी कोड Indian. तो यहाँ पे Reserve Bank of India के द्वारा फाइनेंशियल ईयर 2021-22 के लिए तीसरी Monetary Policy को रिलीज कर दिया गया है, यानी कि मौद्रिक नीति। यहाँ पे एक बार फिर से RBI के द्वारा repo rate और रिवर्स repo rate में किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं किया गया है। देखिए, जब कभी भी Monetary Policy रिलीज होती है तो सबसे ज़्यादा फोकस repo rate पे रहता है। ऐसा इसीलिए क्योंकि repo rate अगर घटता बढ़ता है तो इसका प्रभाव आम लोगों के जीवन में डायरेक्ट देखने को मिलता है। बेसिकली repo rate है क्या? देखिए, बैंकों के पास जो पैसे आते हैं उसका दो मुख्य सोर्स होता है। सबसे पहला सोर्स होता है डिपॉजिट, यानी कि हम और आप जब बैंक में पैसे जमा करते हैं तो उससे बैंकों के पास पैसे आते हैं। और दूसरा सोर्स होता है RBI. RBI के द्वारा बैंकों को लोन दिया जाता है। अब RBI जब बैंकों को लोन देती है तो इसके ऊपर कुछ इंटरेस्ट चार्ज किया जाता है और यही इंटरेस्ट का जो रेट होता है वो क्या कहलाता है? repo rate कहलाता है। किस तरीके से ये आम लोगों के जीवन में डायरेक्ट प्रभाव डालता है? देखिए, अगर बैंकों के द्वारा RBI से ज़्यादा इंटरेस्ट में लोन लिया जाता है, यानी कि repo rate मान लीजिए कि RBI ने बढ़ा दिया, इसका मतलब ये कि बैंक अब RBI से अगर लोन लेगी तो वो ज़्यादा इंटरेस्ट पे लेगी। अब यहाँ पे बैंक ने RBI से लोन लिया ज़्यादा इंटरेस्ट में, और आम लोग अगर बैंक जाते हैं अपने ज़रूरतों के लिए लोन लेने के लिए तो बैंकों के द्वारा भी आम लोगों को ज़्यादा इंटरेस्ट पर लोन दिया जाता है। तो इस तरीके से आम लोगों के जीवन में प्रभाव डालता है। यहाँ पे अगर हम बात करें रिवर्स repo rate के बारे में तो देखिए, बैंकों के पास जब ज़्यादा पैसा आ जाता है तो वो RBI में, Reserve Bank of India में जमा कर देती है और RBI के द्वारा उन पैसों पे जो इंटरेस्ट दिया जाता है वही क्या कहलाता है? रिवर्स repo rate कहलाता है। अब हम बात करते हैं Monetary Policy Committee के बारे में। तो देखिए, इतना तो आपको पता लग ही गया होगा कि इस कमेटी का मुख्य उद्देश्य क्या है, Monetary Policy को रिलीज करना। जैसे कि यहाँ पे क्या डिस्कशन होता है, repo rate कितना रखना चाहिए, रिवर्स repo rate कितना रखना चाहिए ताकि देश में जो महंगाई है उसको कंट्रोल किया जा सके, और भी फाइनेंस से जुड़े हुए बहुत सारी चीज़ों पे डिस्कशन होता है और फैसले लिए जाते हैं। यहाँ पे देखिए, दो महीने में एक बार Monetary Policy Committee की मीटिंग होती है और Monetary Policy को रिलीज़ किया जाता है। ये नेसेसरी नहीं है कि हर दो महीने में होगा, लेकिन साल में कम से कम चार बार होना चाहिए। जो भी डिसीजन लिया जाता है उसको बाद में पब्लिश किया जाता है। अगर हम बात करें कि कमेटी में कितने मेंबर होते हैं तो छः मेंबर होते हैं कमेटी में। तीन मेंबर जो होते हैं वो Reserve Bank of India के तरफ से होते हैं और तीन मेंबर भारत सरकार के तरफ से होते हैं। अभी फिलहाल इसमें कौन-कौन है? Doctor Shashank Bhide, doctor Ashima Goyal, professor Jayant R Verma, doctor Mridul K Sagar, doctor Michael Debabrata Patra, Shri Shaktikanta Das. तो ये छह मेंबर हैं जो फिलहाल अभी Monetary Policy Committee में हैं। अब अगर हम बात करें कि इस third Bimonthly Monetary Policy में कौन-कौन से डिसीजन लिए गए, सबसे पहला डिसीजन यही है कि repo rate और रिवर्स repo rate में किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं लाया गया। repo rate अभी कितना है? फोर परसेंट है और रिवर्स repo rate कितना है? Three point three five percent है। तो अभी यही इसी को बरकरार रखा गया है, इसमें कोई भी बदलाव नहीं लाया गया है। ऐसा इसीलिए क्योंकि कहा जा रहा है कि हमारी economy ऑलरेडी रिवाइव हो रही है और किसी भी प्रकार का चेंज ग्रोथ पे इम्पैक्ट कर सकता है। यूनानिमसली ये फैसला लिया गया। पांच लोग पक्ष में थे कि repo rate और रिवर्स repo rate में बदलाव नहीं होना चाहिए, जबकि एक लोग जयंत वर्मा, प्रोफेसर जयंत वर्मा जो है अगेंस्ट में थे, उनका मानना था कि इन रेटों में बदलाव लाना चाहिए। इसके अलावा देखिए ये सातवीं बार है, सातवीं Monetary Policy Committee के मीटिंग में इन रेट को चेंज नहीं किया गया। लास्ट बार 22 मई 2020 को इस रेट को चेंज किया गया था, उसके बाद लगातार यही बरकरार है। यहाँ पे RBI के द्वारा inflation, महंगाई को लेकर के काफ़ी ज़्यादा चिंता जताया गया है। 31 मार्च 2026 तक आपको पता होगा कि RBI का target है कि inflation रेट 2% से 6% के बीच में रखना है। यहाँ पे फॉरकास्ट किया गया है, अनुमान लगाया गया है कि फाइनेंशियल ईयर 2021-22 में जो आपका inflation रेट है, जो महंगाई दर है, वो 5.7% होगा। पहले ये कितना था, 5.1% था, तो इसको अभी यहाँ पे बढ़ा दिया गया है। ये एक बड़ा बदलाव जो है किया गया है। इसके अलावा देखिए फाइनेंशियल ईयर 2022-23 के लिए पहले क्वार्टर में जो महंगाई दर को फॉरकास्ट किया गया है वो 5.1% है। अगर हम जीडीपी के बारे में बात करें तो जीडीपी का सेम है, जितना पहले फॉरकास्ट किया गया था इस फाइनेंशियल ईयर के लिए उतना ही है। रियल जीडीपी ग्रोथ 9.5% जो है वो उसको अनुमान लगाया गया है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही था। आप इन सभी डिसीजन के बारे में क्या सोचते हैं, हमें अपना ओपिनियन जरूर बताइए।